आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग थी आज, जहां से हमें ये जानकारी मिली है कि आरबीआई ने रेपो रेट को अनचेंज्ड छोड़ दिया है। 6.5% पे रेपो रेट पहुंच चुका है और वहां से ये अनचेंज्ड है। आरबीआई ने कहा है कि 2% इसको ये चाहे तो और बढ़ा सकते हैं, 2% चाहे तो और घटा सकते हैं इन्फ्लेशन को और ग्रोथ को बराबर रखने के लिए, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा रेपो रेट बढ़ा देंगे तो इन्फ्लेशन घटेगी लेकिन ग्रोथ भी घटेगी, और अगर बहुत कम कर देंगे तो ग्रोथ बढ़ेगी लेकिन इन्फ्लेशन भी बढ़ेगी। पहले कम था, कोविड के बाद बहुत कम किया गया और उसके बाद फिर इधर 2022 में बढ़ाया गया है रेपो रेट को। तो ये चीज़ है। लेकिन यहाँ से क्यों मुझे लगता है कि अगले 5 साल इंडियन इकॉनमी के लिए और इंडियन स्टॉक मार्केट के लिए बहुत ज़बरदस्त हो सकते हैं, और अगले 5 साल में पिछले 5-10 साल में जो पैसा बना है लगभग उतना या उससे ज़्यादा पैसा बनने की उम्मीद है mutual funds के अंदर से भी। क्यों? पहली चीज़ तो हमें यहीं से समझ में आता है कि रेपो रेट अनचेंज्ड है, तो अनचेंज्ड है लेकिन है ये हाईएस्ट लेवल पे लगभग, ये नीचे 5%, 4%, साढ़े तीन, तीन परसेंट तक भी जाएगा। और जैसे जैसे ये नीचे गिरे, मतलब किसी अगली एमपीसी की मीटिंग में हमें ऐसी न्यूज़ या कमेंट्री सुनने को आती है कि रेट कट हो गया है 0.5% का भी, तो जैसे ही उधर से ये न्यूज़ आएगी इधर से मार्केट के अंदर रैली होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि उधर रेट कट होगा। रेट कट का मतलब है इकोनॉमी के अंदर लिक्विडिटी बढ़ी, और जैसे ही इकोनॉमी के अंदर लिक्विडिटी बढ़ेगी बिजनेस ग्रोथ बढ़ेगा। मतलब आधा परसेंट भी अगर रेपो रेट कट होता है तो जो बिजनेसेस हैं उनके प्रॉफिट्स बढ़ जाएंगे, क्योंकि उनको जो लोन पे इंटरेस्ट देना पड़ रहा था वो कम हो जाएगा, तो इससे प्रॉफिट्स बढ़ जाएंगे और ये उनके स्टॉक प्राइस में भी रिफ्लेक्ट होगा। और mutual funds invest करती है स्टॉक्स में ही ना, इक्विटी mutual funds, तो वहाँ पे mutual funds की भी एनवी बढ़ेगी, स्टॉक्स की प्राइसेस बढ़ेंगी, तो, तो रैली इसी कारण से आएगा। तो पहला तो ये हमें समझ में आता है कि 2024 के मिड से या 2024 लास्ट में भी 6 महीने बाद, एक साल बाद भी अगर, अ, रेट कट स्टार्ट होते हैं और एक साल या डेढ़ साल तक ये सिलसिला चलता है रेट कट का, तो वहाँ पे हमें मार्केट के अंदर में रैली देखने को मिलेगी। तो पहला ये सपोर्ट करेगा जो मार्केट के अंदर गेंस होंगे उसको। दूसरा देखो, बहुत ज़्यादा चांसेस है कि बीजेपी हो सकता है फिर से सत्ता में आ जाए, और अगर बीजेपी इलेक्शन जीतती है 2024 वाली और फिर से पावर में आती है तो ये मार्केट के लिए ग्रीन सिग्नल होगा, इंडियन इकॉनमी के लिए भी ग्रीन सिग्नल होगा। सारे सेक्टर्स में जो भी सारे रूल्स रेगुलेशंस बने हैं वो सब बिना किसी डिस्टर्बेंस के वैसी ही चलती रहेगी। अगर बीजेपी वापस से पावर में आती है तो क्या चीज़ें होंगी वो बिना डिस्टर्बेंस के चलती रहेंगी। नई जो रूल्स रेगुलेशन बन रही है वो भी बिना डिस्टर्बेंस के बन पाएंगी।
और अगर इसका उल्टा अगर अपोजिशन पार्टी आती है पावर में तो वो रूल्स रेगुलेशन को चेंज कर सकती है। जो रूल्स रेगुलेशन बन रहे हैं उसके अंदर डिले आ सकता है या उसको चेंज किया जा सकता है। अभी जिन सेक्टर्स को गवर्नमेंट सपोर्ट कर रही है, बूस्ट कर रही है, हो सकता है आगे पावर में आए गवर्नमेंट तो उस सेक्टर को छोड़कर दूसरे सेक्टर पे वो ध्यान देने लगे। तो इस सब से क्या होता है, बिजनेस डिस्टर्ब होता है एंड ग्रोथ डिले होता है। तो और तीसरा यहाँ पे रीज़न ये भी है कि अगर अपोजिशन वाली पार्टी आती है गवर्नमेंट में तो हमें पता है कि वहाँ पे कई सारी पार्टीज़ ने मिल के वहाँ पे एक गठबंधन बनाया हुआ है। तो कोई भी अगर रूल बनाना भी होगा किसी सेक्टर के ग्रोथ के लिए या किसी भी चीज़ के लिए, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा हो सकता है अंतर में मतभेद हो या कुछ प्रॉब्लम हो। इस कारण से अगर कुछ अच्छी चीज़ भी होने वाली होगी तो वो वहाँ पे नहीं हो पाएगी। तो इन सारे रीजन से जो अगर अपोजिशन आती है तो वहाँ पे इश्यूज हो सकते हैं, लेकिन अगर जिसके बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, जो अभी रूलिंग गवर्नमेंट है वही अगर पावर में आती है तो ये एक बूस्ट दे सकता है स्टॉक मार्केट को भी, इंडियन इकॉनमी का भी। सिंपल सिंपल समझो कि जो भी सारे आ, कदम उठा रही है अभी सरकार, अगर दूसरी पार्टी आती है तो डेफिनेटली वहाँ पे ये दिखाने के लिए, चाहे कोई भी हो, बीजेपी कांग्रेस कोई भी हो, ये नहीं कह रहा कि बीजेपी ही ऐसा करती है या कांग्रेस ही ऐसा करती है, वो होता ही है कि जो अभी जो भी पार्टी है वो 10 साल से काम कर रही है, 10 साल से अपना रूल्स रेगुलेशन बना रही है, सपोर्ट कर रही है सेक्टर्स को, कहाँ इंसेंटिव देना है, कहाँ नहीं देना है, कहाँ सब्सिडी देना है, वो सब चीज़ें 10 साल से कर रही है। कई सारे ऐसे सेक्टर्स हैं जो पहले पड़े हुए थे, उनको बूस्ट दिया है इस गवर्नमेंट में। और अगर 5 साल और मिलता है, ये तीसरा टर्म भी होगा बीजेपी का, तो ये और ज़्यादा तेज़ी से जो पिछले 10 सालों में यहाँ पे बनाया है सब कुछ, उसको और ज़्यादा तेज़ी से एग्जीक्यूट करेगी ताकि और जनता को सारी चीज़ें दिख सके। लेकिन अब देखो, अगर बीच में वो आ जाती है तो ये जो एग्जीक्यूशन है वो उतने बेहतर तरीके से नहीं होगा, क्योंकि कई सारी जो रूल्स होती हैं उसको बनाने में या कई सारे जो प्लान्स होते हैं उसको एग्जीक्यूट करने में 8 साल, 10 साल, बारह बारह पंद्रह साल भी लग जाते हैं। देखना जब भी गवर्नमेंट का डेटा आता है तो वो प्रोजेक्शन 2026, 2045, 2033 ऐसे करके देते हैं, तो उसका रीजन यही होता है। तो ऐसे में एक गवर्नमेंट अगर लंबे समय तक काम करती है तो वो उतने ही बेहतरीन तरीके से उन प्लान्स को, स्कीम्स को एग्जीक्यूट कर पाती है, और जिसके चांसेस बहुत ज़्यादा है, वही मैं बता रहा था कि हो सकता है कि बीजेपी ही आगे भी पावर में आ जाए। तो ये दो तो बहुत तगड़े रीजन है कि अगले 5 साल, क्योंकि हो सकता है 6 महीने 1 साल तक और रेट कट हमें देखने को ना मिले, लेकिन अगर 1 साल के बाद ही देखने को मिले और अगले 1 साल में ही धीरे धीरे करके रेट कट हो, पहला ये हो जाता है। दूसरा, अगर बीजेपी आती है पावर में तो ये दो रीजन, दो चीज़ें जो है यहाँ से आगे के 5 साल जो है उसकी जो मार्केट की ग्रोथ है, इकॉनमी की भी ग्रोथ भी और स्टॉक मार्केट की भी ग्रोथ उसको बूस्ट कर सकती है और ये रीजन बन सकते हैं इसके ग्रोथ से। इस कारण से अगले 5 साल में ज़बरदस्त पैसा मार्केट के अंदर में बन सकता है। जैसा पैसा पिछले 5 साल में बना है या पिछले 10 साल में बना है, वैसा ही पैसा अगले 5-10 साल में भी बन, बन सकता है। मतलब 10 साल के बराबर का अगले 5 साल में तो नहीं बनेगा, लेकिन पिछले 5 साल के बराबर का बहुत ज़्यादा उम्मीद है या उससे ज़्यादा पैसा भी अगले 5 साल में बन जाए, क्योंकि ग्रोथ हमेशा ऐसे ही चलती है।